दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले कि 307 मरीज बिहार में टोटल हो चुके हैं यानि हम कर सकते हैं कि तीसरे सतक का आकड़ा बिहार पार कर चुका है और बिहार में कोरोना पोजेटिव मरीजों की संक्या 307 हो गई है इस वक्त जो ताजा अपडेट स्वास्त विभाग के सचीव संजेक कुमार ने दिया है इनके संक्रमन की जानकारी उपलब्द की जा रही है और टोटल जो है 17 मरीज मिलने के बाद बिहार में आकड़ा 307 पहुंच गया है स्वास्त विभाग के सचीव ने ये अभी पुष्टी की है तो हम आपको दोस्तों इसका डिटेल्स भी बता रहे हैं कि कौन मरीज कहा कितने मरीज मिले हैं वो आप देख सकते हैं यानि जो मरीज मिले है आपको हम बताते चले कि 9 मरीज मुंगेर के मिले हैं वहीं 5 मरीज जो हैं मधुवनी जिले के हैं और 3 मरीज लखिस राई जिले से हैं तो दोस्तों इस वक्त की बड़ी ख़बर जो आ रही है सामने निकल करके हम आपको वता ही दिये 9 मरीज मुंगेर के हैं 5 मरीज मधुवनी जिले के हैं और तीन मरीज लखिस राय जीले से हैं और इसके बाद पूरे बिहार में आकड़ा 307 पहुँच गया है तो दोस्तों इस वक्त की बड़ी खबर है बिहार से यानि हम कर सकते हैं कि IPC की धारा 307 कि आकड़े पर विहार में पहुँच चुका है और विहार में लगातार मरीजों की संक्या में इजाफा हो रही है तो हम लगातार आप से अपील कर रहे हैं कि आप घर में रहें घर में रहकर ही इस वैस्मिक महामारी से जंग जीत सकते हैं तो दोस्तों आप घर में रहें और घर में रहकर इस पर बीजय प्राप्त करें ताकि हम सोसल डिस्टेंसिंग का बखोभी पालन कर सकें तो दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ सेर करें, कमेंट करें और पाएं विहार की तमाम छोटी बड़ी खबरें दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले